नमस्कार दोस्तों, देखिए REET 2022 के लिए एक महत्वपूर्ण खबर है। कल यानी कि 18 अप्रैल से लेकर 18 मई तक REET 2022 के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। वहीं 13 मई तक आपको फीस जमा करवानी होगी। आरबीएसई ने यानी कि Rajasthan board of secondary education ने वेबसाइट के ऊपर सिलेबस जारी कर दिया है, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर पहले से ही प्रोवाइड करवा दिया है। तो अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़ जाइए, आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको सिलेबस की पीडीएफ मिल जाएगी। देखिए राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा 2022 के लिए जो सिलेबस जारी किया गया है वो सेम सिलेबस है जो REET 2021 में था, बिल्कुल एक नाम का भी परिवर्तन उसमें नहीं किया गया है। हालांकि जो आगे मुख्य परीक्षा होगी चयन परीक्षा, उसका सिलेबस अलग है, लेकिन REET 2022 का जो सिलेबस है वो REET 2021 के सिलेबस की तरह सेम है। ये सिर्फ एक पात्रता परीक्षा है, यानी कि आपकी ये चयन परीक्षा नहीं है, यहाँ पर आपको केवल पात्रता परीक्षा ये देनी होगी। जुलाई माह में ये परीक्षा है वो प्रस्तावित है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो नोटिस है वो आज ही इसकी वेबसाइट के ऊपर डाला गया है। ऑनलाइन आवेदन 18 अप्रैल से लेकर 18 मई तक भरे जाएंगे। वहीं 13 मई इसके फीस जमा करवाने की लास्ट डेट है। और देखिए वेबसाइट पर प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की संभावित जो तिथि है वो 14 जुलाई है। 14 जुलाई को शाम को 4 बजे से आप REET 2022 के लिए प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं एग्ज़ाम डेट की बात करें तो 23 जुलाई और 24 जुलाई फिक्स रखी गई है, लेकिन इसमें यह भी लिखा गया है कि परीक्षा केंद्रों की उपलब्धता के दृष्टिगत रखते हुए परीक्षा का जो आयोजन है वो आगे की तिथियों को भी रखा जा सकता है, यानी कि इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो आगे भी बढ़ाई जा सकती है किसी कारणों से अगर परीक्षा केंद्र में उपलब्ध नहीं हो पाते हैं तो। लेकिन अपन को जो तैयारी है वो 23 और 24 जुलाई को मानकर ही करनी है। ये आप बिल्कुल भी ना सोचें कि जुलाई में एग्ज़ाम नहीं होगी, जुलाई में ही एग्ज़ाम होगी। आप ये मानकर ही अपनी तैयारी को अंतिम पड़ाव तक ले जाएं। और ये जो आपका आवेदन शुल्क है कौन-कौन से लेवल के लिए वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस नोटिस की जो पीडीएफ है वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरीके की और भी जानकारी के लिए आप लगातार हमसे जुड़े रहिए। धन्यवाद।